बहुत से लोग फ्रेंडशिप डे मनाते तो हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता है कि आखिर में फ्रेंडशिप डे क्यों मनाते हैं। हो सकता है कि शायद उन्हें इसके बारे में कभी सोचा भी ना हो। किसी ने ठीक ही कहा है, दोस्त के बिना ज़िंदगी अधूरी है, क्योंकि दोस्त का रिश्ता भले ही खून का रिश्ता ना हो, बल्कि यह रिश्ता किसी पारिवारिक रिश्ते से कम नहीं होता। इसलिए आज इस वीडियो में हम दोस्ती दिवस यानी फ्रेंडशिप की चर्चा करने जा रहे हैं। आज अमेरिका जैसे विश्व के अनेक देशों के साथ साथ भारत में भी हर साल फ्रेंडशिप दिवस मनाया जाता है। सभी उम्र की महिला, पुरुष अपने दोस्त के साथ इस दिन को बेहतरीन अंदाज में सेलिब्रेट किया जाता है, या यूँ कहें कि दोस्ती का जश्न मनाया जाता है। लेकिन फ्रेंडशिप डे असल में क्या है, इसका इतिहास क्या है, क्यों मनाया जाता है, फ्रेंडशिप डे का महत्व क्या है, अक्सर इस पर आज भी लोग को पर्याप्त जानकारी नहीं है। इसलिए फ्रेंडशिप डे मनाने वाले तथा फ्रेंडशिप डे का महत्व जानने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए आज का वीडियो खास होने वाला है। तो आइए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। स्वागत है आप सभी का, नमस्कार, मैं हूँ Khushi Ojha News 47 से। तो चलिए शुरुआत करते हैं और डालते हैं नजर महत्वपूर्ण जानकारी पर। तो आइए सबसे पहले हम आपको बताएंगे कब हुई थी इसकी शुरुआत। दुनिया में फ्रेंडशिप की शुरुआत उन्नीस में हुई। उन्नीस में अगस्त के पहले रविवार के दिन अमेरिका सरकार ने एक व्यक्ति की हत्या करवा दी। मरने वाले का एक करीबी दोस्त था। दोनों में बेहतरीन गहरी दोस्ती थी। जैसे ही उसे अपने दोस्त के मरने की जानकारी मिली, उसने भी आत्महत्या कर अपनी जान ले ली। तब से ही सरकार ने इस दिन को फ्रेंडशिप डे के रूप में मनाना शुरू किया। अब हम आपको फ्रेंडशिप डे के इतिहास के बारे में बताते हैं। बताया जाता है कि 20 जुलाई उन्नीस में यूरोप के पैराग्वे में संयुक्त राष्ट्र के डॉक्टर रेमन ओटोमियो अपने दोस्त के साथ डिनर कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने फ्रेंडशिप डे का प्रस्ताव रखा। वहीं 30 जुलाई को विश्व मैत्री धर्मयुद्ध वर्ल्ड फ्रेंडशिप क्रूसेड ने भी इस मामले को प्रस्ताव दिया। इस दौरान यह संयुक्त राष्ट्र की नज़रों में आया। तब स्कूल और कॉलेज में दोस्त एक दूसरे की कलाई पर फ्रेंडशिप बैंड जैसा धागा बांधा करते थे। स्कूल और कॉलेज में मनाने जाने के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ ने 27 जुलाई 2011 को आधिकारिक तौर पर 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय फ्रेंडशिप डे के रूप में मनाने की घोषणा की। अब हम आपको आखिरी में इसके महत्व के बारे में बताते हैं।
दुनिया के कई रिश्ते से इतर दोस्त ही एक ऐसा रिश्ता है जो अपने पार्टनर में लिंग, धर्म और जाति के बंधन में नहीं देखता। इसे हर कोई दिल खोलकर मनाते हैं। ऐसा माना जाता है कि दुनिया में संस्कृति, राजनीति और धार्मिक मतभेद दूर करने के लिए दोस्त ही सबसे महत्वपूर्ण रिश्ता है। इसलिए दुनिया में इस दिन को दिल खोलकर स्वागत किया जाता है। और इसी के साथ महत्वपूर्ण जानकारी में बस इतना ही। हमारे न्यूज़ चैनल न्यूज़ 47 को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।